हलो फ्रेंड्स वेलकम टू स्मार्ट नोकली चैनल दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत बड़ी अपडेट के बारे में जिया दोस्तो यह अपडेट है आपकी 15 फरवरी से लोकल ट्रेन में मिलेगी अनुमती आम जनता के लिए मजदूरों को प्राइवेट क प्रमचारी हों सेलसमेन हों इन सभी के लिए घटा दिया जाएंगे यानि यह कभी भी सफर कर सकते हैं और बात करेंकि संख्या की तो यह 47,00,000,000 से ज्यादा है, जो दो तिहाई से ज्यादा का हिस्सा जो है अभी भी लोकल से बंचित है तो इस वीडियो के अंदर हम आपको वही बताएंगे कि कब से और कैसे आपको जो है लोकल में सफर करने की अन्मति दी जा रहे हैं सरकार के दौरा तो वीडियो स्टार्ट करूंगा उससे पहले आप से छ जादा जो गुस्सा है जो आक्रोस है वो आम जंता के भीतर है लोकल तो खुल गई लेकिन लोकल में सफर करने की अनुमति के लिए पाबंदी लगा दे गई सरकार के उपर इस पर काफी ज़्यादा दबाव बना हुआ है आम जंता कई जगहों के माद्यम से शाहे सोशल की पाबंद्या क्यों सुबर चार से साथ उसके बाद बारा से चार उसके बाद रात के नौ बजे के बाद आखरी लोकल तक तो ऐसे समय में तो आम जंता वैसे भी सफर नहीं कर पाती तो इसलिए सरकार से काफी ज़्यादा गुजारिस की गई और इसके उपर एक में तो उनको जो है अपना पहचान पत्र दिखाना होगा मजदूर किसी ठेकेदार के अंडर काम करते हैं वो एक जगह से दूसरे जगह जाना चाहते हैं उनके लिए भी क्या है समय की पाबंदी जो है वो साथ से दस के बीच में जो है कर दी जाएगी यानि कि आप साथ से सफर करने के लिए जो समय होगा क्या होगा आठ से नौ से इसके बीच में सफर करना चाहेंगे जैसे वीरार से आते हैं चलिए आप दूर से आते हैं तो भी आपको एक घंटा लोकल में सफर करने को लगा लेकिन सुबस साथ बेसे कर आप आके बैठे रहे और ग्यारावेस आपका अगर जॉब चालू हो या बिजनेस चालू हो तो आप चार घंटा बैठकर करेंगे क्या तो यहां पर सरकार ने अपनी तरफ से एक पॉजिटी रिस्पॉंस दिया जो स्वास्ता मिनिस्टर है राजेस टोपी जी उन्होंने साफ साफ कहा कि उन्होंने मुख्य मंतर जल से जल हटा दिजाने चाहिए तो दूसरी तरह रेल अधिकारियों से जो बताया जा रहा है कि जो जल से जल आपको 15 तारिक से सभी को यह अनुमत्ति दे दी जाएगी जो काम चल रहा है बहुत चोर सोर से सुरू हो चुका है वैक्सिनेशन का और वैक्सिनेशन का लगब है वो मुंबई से बहुत ही काम हो गया है तो आज के लिए इतना ही मीडिये करें नेक्स वीडियो में धन्यवाद